अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकेंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में थोड़ा सा एनर्जी लेवल्स आपके लो रह सकते हैं। अब देखिए इसके लिए सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की आपकी इमेच्योर एनर्जीज इस Relationship में Partner को लेकर रहीं और कहीं you know इसी वजह से या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट आपका काफ़ी लो रहता हुआ दिख रहा है। डीपर लेवल के लिए हाइडिंग फ्रॉम यू का कार्ड कहता है कि या तो आप अपने Partner को अवॉइड कर रहे हैं, और अवॉइड नेगेटिव सेंस में मैं नहीं कह रही हूँ, होता है ना कभी-कभी हम फेस नहीं कर पा रहे होते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड इमेच्योर एनर्जीज की बात करता है, तो हो सकता है कि ओवर एंथुजियाज्म ओवर एक्साइटमेंट में Partner को कुछ कह दिया, कुछ कर दिया और अब आपको लग रहा है कि खाम खाही आपने जोश में होश खोया और कहीं इसी वजह से, या फिर देखिए और भी कोई रीज़न हो सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। हाइडिंग फ्रॉम यू का कार्ड कहता है कि अगेन या तो आप अपने Partner से छुप रहे हैं, आप कहीं अपने Partner को अपफ्रंट होके नहीं फेस कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके Partner आपसे छुप रहे हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। अगेन देखिए मैं रिपीट कर रही हूँ, ये आपके Partner के लिए कार्ड है, ये भी कहीं एस्केपिज्म वाली एनर्जीज की बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी या तो आपको लग रहा है कि आपके Partner एस्केप कर रहे हैं, भाग रहे हैं सिचुएशन से, चीज़ों से, आपसे अपफ्रंट होके नहीं फेस कर रहे हैं, या फिर आप दोनों की ही अप्रैल स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से ऐसी एनर्जीज रह रही हैं जहां पर अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं फेस कर रहे हैं। लेकिन देखिए मिड अप्रैल में आप दोनों की ही एनर्जीज बेटर होती हुई दिख रही हैं। आपके लिए यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है कि आप उतना कॉन्फिडेंट चीज़ों को लेकर नहीं महसूस कर रहे थे, कहीं you know इतना श्योर नहीं हो रहे थे, जो भी आप चाह रहे थे Relationship में Partner से रिलेटेड, कहीं मिड अप्रैल में बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के बलबूते पर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है आपको मन ही मन इस चीज़ का एहसास हो सकता है कि नहीं भाई, जो भी Relationship में हो रहा हो Partner के लिए बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं और शायद इसीलिए you know थोड़ा सा कॉन्फिडेंटली, थोड़ा सा असर्टिवली आप इस Relationship में नेक्स्ट स्टेप्स लेना चाह रहे हैं या फिर नेक्स्ट लेवल पर इस Relationship को लेकर जाना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए एंड अप्रैल में the devil and always fighting का कार्ड कहता है कि एक प्रेशर बिल्डअप हो सकता है, स्ट्रेस टेंशन हो सकती है और फिर से मैं कहूँगी रीज़न सब लियोस के लिए डिफर करेगा, लेकिन फाइटिंग का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में फाइट हो रही है या फिर आपकी तरफ से एक बहुत ऑब्सेसिव सी, एक बहुत पॉजेसिव सी एनर्जीज हैं, आप ओवर अटैचमेंट Partner को लेकर महसूस कर रहे हैं या फिर किसी लेवल पे एक एडिक्शन आपको Partner की महसूस हो रही है, जिसकी वजह से फिर से मैं कहूँगी आप पॉजेसिव हो रहे हैं या फिर ऑब्सेसिव हो रहे हैं और आपकी तरफ से फाइट हो रही है, या फिर कुछ लियोस को ऐसा भी लग सकता है कि Partner हमेशा फाइट करते रहते हैं। और देखिए अभी मैंने आपको बताया कि आपके Partner के लिए सबसे पहला कार्ड सेवन ऑफ सोर्ड्स है, जो कि फिर से मैं कहूँगी एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है। तो कहीं किसी चीज़ को लेकर अपफ्रंट होके वो नहीं फेस कर रहे हैं, एक चीज़ों से, सिचुएशन से, आपसे या किसी भी चीज़ से भागते हुए दिख रहे हैं। हाइडिंग समथिंग का कार्ड कहता है कि वो आपसे कुछ हाइड कर रहे हैं। तो देखिए फिर से आप दोनों की एनर्जीज में देखूं तो ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती हुई दिख रही है। अब फिर से देखिए आपके लिए हाइडिंग फ्रॉम यू का कार्ड है और यहाँ पे हाइडिंग समथिंग का कार्ड है, तो आप दोनों के लिए ही हाइडिंग के कार्ड्स हैं और ये अप्रैल स्टार्टिंग की एनर्जीज हैं। तो कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में फिर से मैं कहूँगी एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रह रही है, या तो बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है आपके Partner कोई चीज़ छुपा रहे हैं, कोई चीज़ आपसे हाइड कर रहे हैं, या फिर आप दोनों ही अपने अपने लेवल पर किसी चीज़ को दूसरे जन से छुपाते हुए दिख रहे हैं। फिर से देखिए मिड अप्रैल के लिए आपके Partner के लिए भी बहुत अच्छे कार्ड है। मैंने आपको बोला था कि आपके भी अच्छे कार्ड्स हैं और यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आपके Partner टुगेदरनेस चाह रहे हैं या फिर सरफेस लेवल के लिए उनकी तरफ से हो सकता है कि टुगेदरनेस you know वो ऐसे शो कर रहे हैं कि आपके साथ चाह रहे हैं। हो सकता है कुछ लियोस के Partner वेकेशन पे आपके साथ जाना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं और वेकेशन पे नहीं जा रहे हैं तो फिर से मैं कहूँगी टुगेदरनेस, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं ज़्यादा सरफेस लेवल के लिए। फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है आपसे इंटरैक्शन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, डेट पे जाना चाह रहे हैं। कुछ लिए उसके Partner के लिए हो सकता है कि मैरिज चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए मल्टी फेसेट का कार्ड कहता है ये उनके बहुत सारे फेसेस में से एक फेज़ है। जैसे होता है ना, कुछ लोग आपको समझ में नहीं आता, कभी कुछ है, कभी कुछ है, कभी कुछ है, और आप समझ ही नहीं पाते हैं कि रियल सेल्फ इनका क्या है।
क्या ये एक्चुअली में या वाकई में चाहते हैं? तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज आपके Partner की मिड अप्रैल में या अप्रैल मंथ में रह सकती हैं, जहाँ पे आपको लगेगा कभी तो बड़ा एक you know प्यार मोहब्बत जता रहे हैं और बहुत बातचीत करना चाह रहे हैं, कभी लगेगा एकदम से अवॉइड कर रहे हैं चीज़ों को। और देखिए यहाँ पे एंड अप्रैल के लिए hierophant reverse and ignoring you के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं, या तो वो आपको इग्नोर कर रहे हैं या फिर उनको ऐसा लग रहा है कि आप उनको इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा एनर्जीज आपके Partner की तरफ से इग्नोरिंग वाली रहती हुई दिख रही हैं। सरफेस लेवल के लिए द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है इस इग्नोर करने के पीछे रिलीजन, सोसाइटी, घर के बड़े या फिर एक बहुत स्टबन, रिजिड, फिक्सेटेड एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए मैंने बहुत ब्रॉडर लेवल के लिए बताया, जाहिर सी बात है ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल ही नहीं है कि हर Leo की लाइफ में सेम ही चीज़ चल रही हो। एनर्जी सेम हो सकती है बट सिचुएशन सबके लिए डिफर करेगी। कुछ Leo का Relationship हो सकता है अभी शुरू हुआ है, कुछ Leo का हो सकता है मैरिज हो गई है, तो हम कह ही नहीं सकते कि सेम सिचुएशन सब लियोज के लिए होगी, लेकिन एनर्जी ये सेम रहती हुई दिख रही है। जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि रिलीजन, सोसाइटी, घर के बड़े फिक्सेटेड, स्टबन, रिजिड एनर्जीज की वजह से आपके Partner आपको इग्नोर कर रहे हैं, या तो ये उनकी एनर्जीज हैं या फिर आपकी तरफ से होंगी। और अब देखते हैं कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मिड अप्रैल तक यहाँ पर death and ten of swords के कार्ड्स कहते हैं कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। एंड इन द प्रोसेस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी क्लिंगी हो रहे हैं। जैसे होता है ना कि let go करने की ज़रूरत है किसी चीज़ को, let go ही नहीं कर पा रहे हैं, मतलब बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, अटैच हो रहे हैं। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी देखिए छोटे मोटे इश्यूज मसले तो रहेंगे ही रहेंगे। And death ten of swords again मैं कहूँगी किसी भी तरीके की एंडिंग और बिगनिंग की बात करते हैं, क्योंकि ये मंथली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कुछ नहीं होगा। और फिर से मैं कहूँगी सब लियोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं उसको एंड करके नए सिरे से एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई भी बिहेवियर, आदत Relationship में इश्यूज, प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है तो उसको एंड करके अपनी उस बिहेवियर, आदत को बेटर करना चाह रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship को किसी लेवल पे एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। एंड अप्रैल स्टार्टिंग के लिए क्रम्स का कार्ड किसी चीज़ के टूटने की, किसी चीज़ के बिखरने की भी बात करता है। एंड मिड अप्रैल के लिए स्टॉकर का कार्ड कहता है इस एंडिंग बिगनिंग के दौरान आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को बहुत ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा जासूसी कर रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं। एंड देखिए एंड अप्रैल के लिए यहाँ पर the star reverse and trickster के कार्ड्स कहते हैं कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, मैंने हमेशा अपने वीडियोस में मेंशन किया है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और अगर आप पहले से ही इस रीडिंग को देख रहे हैं, आप इस रीडिंग से गाइडेंस लेके चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, अप्रैल मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, तो अगर आप थोड़ा पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहें या पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करें, आपके लिए अगर हम देखें तो कहीं you know बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव ना हो, पॉजेसिव ना हो, मैच्योरिटी से डील करें। आपके Partner के लिए देखें तो रिजिड फिक्सेटेड ना हो और कहीं अपफ्रंट होकर चीज़ों को डील करें तो अप्रैल मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। अगर ऐसा नहीं किया तो फिर बहुत ग्रेट अप्रैल मंथ नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड अप्रैल में इन्हीं सब चीज़ों की वजह से एक नेगेटिविटी रह सकती है। आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि क्लैरिटी नहीं है, कहीं समझ में नहीं आ रहा कि क्या एक्शन लें, क्या इनिशिएटिव लें, थोड़ा सा डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ट्रिक्स्टर का कार्ड कहता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग सकता है कि सामने वाला मैनिपुलेट कर रहा है, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।